jethani_ki_sabji_devrani_Ki_roti। आओ बहू अंदर आओ, इसे अपना ही घर समझो। रेखा के कहने पर उसकी बहू घर के अंदर आती है। अरे सुनो करिश्मा, जाओ जाकर नई बहू को जाकर उसका कमरा दिखा दो। आखिर तुम्हारी देवरानी है, छोटी बहन की तरह तुम्हारा इससे रिश्ता है। हाँ क्यों नहीं माँ जी, मैं इसे इसका कमरा दिखा देती हूँ। चलो रागिनी मेरे साथ। करिश्मा ऐसा कहकर अपनी देवरानी रागिनी को अपने साथ ले जाती है, जिसके बाद वो उसे उसका कमरा दिखा देती है। रागिनी, ये तुम्हारा कमरा है, तुम थोड़ी देर आराम कर लो, उसके बाद तुम्हारी शादी की कुछ रस्में बाकी हैं, वो करनी भी बहुत जरूरी हैं। करिश्मा दीदी, आपका बहुत शुक्रिया, आप बहुत अच्छी हो, बिल्कुल मेरी बड़ी बहन की तरह। करिश्मा ऐसा सुनकर मुस्कुराती है और वहां से चली जाती है। चलते चलते करिश्मा अपने मन ही मन सोचती है, हाँ हाँ तुम्हारी दीदी की तरह, अब मैं तुम्हें करिश्मा का करिश्मा दिखाऊंगी। करिश्मा के मन में और कुछ ही चल रहा होता है। ऐसे में कुछ ही देर बाद रागिनी की शादी की बाकी की बची हुई रस्में भी पूरी हो जाती हैं और अगले दिन से दोनों बहू घर के कामों में लग जाती हैं। सुबह जब रागिनी करिश्मा के पास आती है तो रागिनी करिश्मा से कहती है, बताओ दीदी मुझे क्या करना है, मैं आपकी किस काम में मदद करवा सकती हूँ? अच्छा हुआ तुम आ गई, मेरा मुन्ना बहुत देर से रो रहा था, अब मैं सब्जी बनाकर उसे दूध पिलाने चली जाऊंगी। तुम एक काम करो, रोटियां बना सकती हो। ठीक है दीदी, मैं सभी के लिए रोटियां बना देती हूँ। रागिनी डिब्बे से आटा निकाल लेती है, जिसके बाद वो आटा गूंदने लगती है। आटा गूंदने के बाद जैसे ही वो गैस पर रोटी बनाने के लिए चलती है, करिश्मा उससे कहती है, अरे रुको जरा, सब्र करो, दरअसल रोटियां यहाँ नहीं बनेंगी, रोटियां तो हमारे घर में सब लोग चूल्हे की ही पसंद करते हैं। लेकिन दीदी, मैं यहाँ चूल्हे पर रोटियां कैसे बनाऊंगी? परेशान होने की जरूरत नहीं है, हमारे घर में चूल्हा भी है, लेकिन वो छत पर बना हुआ है। तुम जाओ, छत पर जाकर चूल्हे पर रोटियां बना लो, तब तक सब्जी भी तैयार हो जाएगी। करिश्मा के कहने पर रागिनी छत पर पहुंच जाती है, जहां वो एक मिट्टी का चूल्हा बना हुआ देखती है। वो उस पर चूल्हे की रोटियां बनाने की कोशिश करती है, लेकिन पहली बार चूल्हा जलाने में भी उसे बहुत दिक्कत आती है। चूल्हे पर रोटियां बनाना तो बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन मेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है, मैं चूल्हे पर रोटियां बनाकर ही रहूंगी। रागिनी बहुत ही मेहनत और लगन के साथ चूल्हे पर बहुत ही प्यारी प्यारी रोटियां बनाकर लेकर आती है। जब सभी लोग खाना खाते हैं तो चूल्हे की बनी हुई इतनी साफ सुथरी रोटियां देखकर सभी लोग बहुत खुश होते हैं।
ये चूल्हे की रोटियां तो बहुत ही स्वादिष्ट हैं और देखो इनके ऊपर जरा भी राख नहीं लगी। किसने बनाई हैं ये रोटियां?
नई बहू रानी ने बनाई है रोटियां।
कमाल है रागिनी, तुम्हें तो बहुत अच्छी रोटियां बनानी आती हैं। मैं तो कहता हूँ कि अब से तुम ही रोटियां बनाना।
तारीफ सुनने के बाद रागिनी को खुशी तो बहुत मिलती है, लेकिन वो ये सब याद करने लगती है कि इतनी सुंदर और साफ सुथरी रोटियां बनाने के चलते कितनी बार उसका हाथ जला था।
अरे अरे, अगर इतनी स्वादिष्ट रोटियां लगी हैं तो खाओ ना, और ये लो। रागिनी और करिश्मा सभी को पेट भर कर खाना खिला देती हैं। इस प्रकार सुबह शाम की रोटियां करिश्मा अब रागिनी से ही बनवाने लगती है। किचन में इलेक्ट्रॉनिक गैस के ऊपर खाना बनाते हुए करिश्मा अपने मन में सोचती है, ये तो बहुत अच्छा चल रहा है मेरे घर में। अब मुझे गर्मी में चूल्हे पर रोटियां नहीं बनानी पड़ती। मेरी देवरानी रोटी बनाती है और मैं जेठानी जो आराम से किचन में खड़ी होकर सब्जी बनाती हूँ। ये कितना आसान सा काम है। करिश्मा मन ही मन मुस्कुरा रही होती है तो वहां बेचारी रागिनी छत पर धुएं में रोटी बना रही होती है। पता नहीं ये कैसी लकड़ियां हैं जो जलने का नाम ही नहीं ले रही। कहीं ये गीली लकड़ियां तो नहीं? ओहो, तभी तो ऐसा हो रहा है। अब तो यहाँ और भी कोई लकड़ियां हैं ही नहीं, मुझे इन्हीं के सहारे रोटियां बनानी होंगी। रागिनी की आंखें धुएं से लाल हो जाती हैं। वहीं करिश्मा घर में आराम से काम करके चूल्हे से अपना पीछा छुड़ा लेती है। बेचारी रागिनी गीली लकड़ियों में जैसे तैसे करके रोटियां बनाकर लेकर आती है और अपनी जेठानी से कहती है, जेठानी जी, ये आज आप कैसी लकड़ियां लेकर आई हैं? इन लकड़ियों से तो जरा भी रोटियां नहीं बन पा रही थी। बहुत ही मुश्किलों से मैंने रोटियां बनाई हैं। दरअसल मैंने ध्यान नहीं दिया था, मुझे माफ करना, अगली बार से सही लकड़ियां लेने चलेंगे। धुएं की वजह से रागिनी को खांसी भी हो जाती है। अब रोजाना ही बेचारी रागिनी से चूल्हे पर गर्मी में रोटियां बनवाई जाती थी, जिसके चलते रागिनी बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है और वो ये भी समझ जाती है कि उसकी जेठानी घर के आसान काम खुद करती है और उसे हर मुश्किल काम करवाती है। एक दिन करिश्मा अपने कमरे में बैठकर अपनी माँ से बातें कर रही होती है। अरे माँ, जब से वो बुद्धू लड़की इस घर के अंदर आई है तब से आपकी बेटी को बहुत आराम मिल रहा है। कोई भी मुश्किल काम मुझे नहीं करने पड़ते, सारे काम मैं उसी से करवाती हूँ और घर में सबसे कह देती हूँ कि सारे काम मैंने किए हैं। सब लोग मेरी तारीफ भी करते हैं। लेकिन बेटी, किसी के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। ओ माँ, आप भी ना, अब मुझे लेक्चर मत दो, मैं जेठानी हूँ उसकी, मैं उसे काम करवा सकती हूँ। चलो अब मैं फोन रखती हूँ, बाद में बात करूंगी। करिश्मा ऐसा कहकर फोन काट देती है, जिसके बाद वो नहाने के लिए चली जाती है। लेकिन कमरे के बाहर रागिनी ये सब सुन लेती है। अच्छा, तो ये बात है, मेरी जेठानी कुछ ज्यादा ही चालाकी दिखा रही है। अगर मैं घर के सारे काम करने के बाद भी तारीफ नहीं ले पा रही हूँ और मेरे हिस्से की सारी तारीफ मेरी जेठानी ले रही है, तो तारीफ के साथ साथ मेहनत भी उन्हें ही करनी चाहिए। रागिनी ऐसा सोचकर अपने कमरे में जाती है, अपना सारा सामान पैक करती है और अपने मायके चली जाती है। जिसके बाद जब ये बात करिश्मा को पता चलती है तो उसे उस समय तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब घर के सारे काम उसे ही करने पड़ते हैं तो उसे काफी दिक्कतें शुरू हो जाती हैं। अरे बाप रे बाप, अभी कपड़े धोए थे और अभी घर की साफ सफाई भी करनी है। बड़ी बहू, यहाँ क्या कर रही हो? जाओ हमारे खाने के लिए खाना बना कर लाओ, बहुत जोरों से भूख लगी है। हाँ माँ जी, अभी बना कर लाती हूँ। करिश्मा रसोई में जाकर खाना बनाने लगती है, लेकिन तभी उसका छोटा मुन्ना रोने लगता है।
अरे ये क्या, मुन्ना रो रहा है, मुझे जल्दी से उसे चुप कराना होगा। करिश्मा अपने कमरे में जाती है और अपने मुन्ना को दूध पिलाने लगती है। तभी बाथरूम से उसके बेटे राजू की आवाज आती है। माँ, माँ कहाँ हो आप? जल्दी यहाँ पर आओ, मैंने पॉटी कर ली है। पहले तो करिश्मा जैसे तैसे अपने मुन्ना को चुप करवाती है और उसके बाद बाथरूम में जाकर राजू को पॉटी साफ करती है, जिसके बाद वो अपने हाथों को अच्छे से धोकर किचन में पहुंच जाती है। वो सभी के लिए नाश्ता बना ही रही थी कि तभी उसका पति तरुण आकर उससे कहता है।
क्या हो गया है तुम्हें? कल तक तो तुम में काम करने में इतनी फुर्ती थी और आज तुमने सब गड़बड़ कर दी और तुमसे घर के काम नहीं हो रहे हैं।
अपने पति के ये शब्द सुनते ही उसे अपनी देवरानी की याद आ जाती है। अरे ये क्या, मुन्ना रो रहा है, लाओ मैं इसे चुप करवा देती हूँ, इतने आप थोड़ी देर आराम कर लो। बहुत शुक्रिया रागिनी तुम्हारा, इसने रो रो कर मेरा बुरा हाल कर दिया है। तुम इसकी चाची हो, तुम ही संभालो अब इसे। क्या हुआ दीदी, लगता है आप बहुत ज्यादा थक गई हो। कोई बात नहीं, अभी आपका मुन्ना छोटा है ना, आपको बहुत परेशानी होती होगी। बच्चों को संभालना, घर को संभालना, कोई नहीं, मैं ये सारे काम खुद कर दूंगी। आप बस मुन्ना को दूध पिला दो। हाँ हाँ सही कहा तुमने, मैं मुन्ना को दूध पिलाने जा ही रही हूँ, तुम सारे काम कर लेना, अगर मेरी जरूरत हो तो बता देना। मैंने उस बेचारी को बहुत परेशान किया, शायद मुझसे परेशान होकर भी वो अपने मायके गई है। 10 दिन हो गए हैं लेकिन मेरी देवरानी वापस नहीं आई। मुझे माँ जी से बात करनी चाहिए। करिश्मा ऐसा कहकर रेखा के पास जाती है और उसे अपनी चालाकी से की हुई सारी हरकतें बता देती है। बड़ी बहू, मैंने तो तेरे बारे में ऐसा कभी सोचा भी नहीं था। खैर जो हुआ तुझे उसका पछतावा है, इसीलिए मैं तुझे माफ करती हूँ। हाँ माँ जी, मुझे अपनी गलती का पछतावा है, आइंदा मैं ऐसी गलती कभी दोबारा नहीं होगी और मैं अब से देवरानी से घर के मुश्किल काम नहीं करवाऊंगी। हम दोनों मिलकर घर के बराबर के काम करेंगे, लेकिन मेरी देवरानी को वापस बुला दो माँ जी। रेखा करिश्मा के कहने पर अपनी छोटी बहू को वापस बुला लेती है, जिसके बाद करिश्मा रागिनी से माफी मांगती है और उसे अपनी छोटी बहन की तरह समझकर अपने ससुराल में रहने लगती है। अब दोनों बहू घर में बराबर की काम करती हैं और एक साथ खुशी खुशी रहती हैं।
जिस्मों का है ये जलवा, किस्मों का है ये जलवा, शोहरत भी दे ये जलवा, मकसद भी दे ये जलवा। बस कुछ दिन और फिर मैं ये रैंप वॉक अपने कमरे में भी नहीं बल्कि हजारों लोगों के सामने करूंगी और अपनी अदाओं से सभी को घायल कर दूंगी और इस मॉडलिंग इंडस्ट्री की सबसे बड़ी मॉडल बन जाऊंगी। सारी मॉडल्स के पसीने ना छुटा दिए तो मेरा नाम भी अनामिका नहीं।
अनामिका बचपन से ही एक बहुत फेमस मॉडल बनना चाहती थी। अनामिका शहर में रहने वाली उन बिगड़ी लड़कियों में से होती है जिन्हें अपने संस्कारों के बारे में थोड़ी बहुत भी जानकारी नहीं होती है, जिससे अनामिका के पिता श्रीवास्तव हमेशा परेशान रहते थे।
रात के 2 बज गए हैं और ये लड़की न जाने कहाँ गायब है। इसका फोन भी नहीं लग रहा है। हे भगवान, मेरी बेटी के साथ कोई अनहोनी ना हो जाए।
श्रीवास्तव इतना बोल ही रहा होता है कि तभी वहां उसकी बेटी शॉर्ट मॉडर्न ड्रेस पहने हाथ में शराब की बोतल लिए आती है और लड़खड़ाते हुए कहती है, ओह my dear dad, आप अभी तक सोए नहीं?
जिस बाप की इकलौती बेटी देर रात तक घर से बाहर रहती है, उस बाप को नींद कैसे आ सकती है?
ओह डैड, आप शहर में रहकर भी ऐसे गांव के लोगों की तरह घिसी पिटी बातें कर रहे हैं।
बेटा, अपनी ये बुरी आदतें छोड़ दे और शादी कर ले, वरना एक दिन तू बहुत पछताएगी। तेरी शादी की भी उम्र हो गई है।
What are you silly dad, मैं आने वाले टाइम की एक टॉप मॉडल हूँ और आप चाहते हैं कि मैं शादी करके अपने बचपन का सपना तोड़ दूं? तो आप गलत सोच रहे हैं। अनामिका सिंघानिया इस कंट्री की बेस्ट मॉडल बन के रहेगी, अंडरस्टूड? अनामिका अपने रूम में चली जाती है। अनामिका की बातें सुन श्रीवास्तव की परेशानी और बढ़ने लगती है, इसलिए श्रीवास्तव अपने बचपन के दोस्त मनोज के बेटे वैभव से अपनी बेटी का रिश्ता जोड़ देता है। मनोज का परिवार गांव में रहता था, इसलिए जब ये सारी बातें अनामिका को पता चलती हैं तो वो शादी से साफ इनकार कर देती है। लेकिन अनामिका के ना चाहते हुए भी श्रीवास्तव अनामिका की शादी जबरदस्ती वैभव से करवा देता है। बहू, इन सभी टोकरियों में पैर रखकर घर के अंदर प्रवेश करो। What are you mad? अगर इन टोकरियों में पैर रखकर चलूंगी तो मैं गिर नहीं जाऊंगी। मुझे आपकी इन बकवास रस्मों में जरा भी इंटरेस्ट नहीं है। मैं थक चुकी हूँ और मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। आरी मोरी मैया कांता, ये तुम्हारी शहरी बहू इंग्लिश में क्या पटर पटर बोल रही है? डिस्गस्टिंग, यहाँ के लोग कितने गंवार हैं, इन्हें तो इंग्लिश में बात भी करनी नहीं आती है। ना जाने मेरी शादी किस देहाती गांव में हो गई है। इतना कहकर अनामिका अपने कमरे में चली जाती है। वहीं बात को संभालते हुए वैभव कहता है।
माँ, काकी, आप लोग अनामिका की बातों का बुरा मत मानिएगा। वो शहर की रहने वाली है ना, इसलिए उसे गांव के रीति रिवाज के बारे में कुछ नहीं पता। धीरे धीरे वो सब सीख जाएगी और वैसे भी अभी वो थकी हुई है। हम बाकी रस्में कल कर लेंगे।
इतना कहकर वैभव वहां से चला जाता है। जैसे ही अपने कमरे में जाकर अनामिका के करीब जाने लगता है तो अनामिका उसे जोर से धक्का मार देती है। ओह हेलो, मेरे करीब आने की कोशिश भी मत करना, समझे?
अनामिका, मैं तुम्हारा पति हूँ और तुम मेरी पत्नी हो। आज हमारी सुहाग रात है, तुम मेरे साथ ऐसा बर्ताव क्यों कर रही हो?
ये पति होने का ढोस जमाने की कोशिश मत करना। मैं गांव की नहीं शहर की रहने वाली पढ़ी लिखी लड़की हूँ, मेरे करीब आने की सोचना भी मत।
अगर तुम यही चाहती हो तो ठीक है, मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊंगा जब तक तुम मुझे खुद नहीं बोलती।
जिसके बाद अनामिका तो सो जाती है। अपने सुहाग रात के दिन वैभव चुपके से छत पर जाकर सो जाता है और अगले दिन किसी के उठने से पहले ही वापस अपने कमरे में आ जाता है। वहीं दूसरी तरफ अनामिका नहाने के बाद टावल में ही अपने कमरे से बाहर आ जाती है, जहां उसका ससुर मनोज बैठा होता है। ससुर जी, क्या मुझे एक कप कॉफी मिल सकती है? वो क्या है ना, सुबह सुबह मेरी कॉफी पीने की आदत है। मैं कब से अपने रूम में बैठे बैठे कॉफी का वेट कर रही थी। वो क्या है ना, मुझे नहाते ही कॉफी चाहिए होती है।
राम राम बहू, ये तू अपने ससुर के सामने कैसे आ गई? तुझमें लाज शर्म नहीं है क्या? कांता, ओ कांता, जल्दी से इधर आओ।
क्या हुआ जी, क्यों चिल्ला रहे हो सुबह सुबह?
अपनी इस बेशरम बहू को तो देखो, अपने ससुर के सामने कैसे टॉवल में आ गई है।
हे राम, छी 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 छी, तो इस टावल में बाहर कैसे आ सकती है? अरे हमारे गांव की बहुएं सर पर बिना दुपट्टा रखे घर से बाहर नहीं निकलती, और तू अपने ससुर के सामने बिना कपड़ों के ही इस टावल में आ गई। मैं तो अपने घर में ऐसे ही रहती थी। अगर आप लोगों को इतनी प्रॉब्लम है तो अपनी आंखों पर पट्टी बांध लो। अपने माता पिता और पत्नी की चिल्लाने की आवाज सुनकर वैभव बाहर आता है और फिर से बात को संभालते हुए बोलता है,
अरे माँ छोड़ो ना, अभी अनामिका अपनी चीजों के बारे में पता नहीं है, वो धीरे धीरे सब समझ जाएगी। अनामिका तुम चलो मेरे साथ और जाकर तैयार हो जाओ।
अनामिका अंदर जाती है और साड़ी या सूट पहनने के बजाय अपनी शहरी मॉडर्न ड्रेस पहनकर गांव में निकल जाती है, जिसके चलते गांव में हर कोई अनामिका को देख रहा होता है और गांव के छिछोरे लड़के अनामिका पर शॉर्ट ड्रेस में देखकर लाइन मारते हैं।
वाह, क्या रापचिक माल जा रहा है। अपने इस गांव में ये हुस्न के परी कहां से आ गई? इसे देखकर तो मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया। मन कर रहा है कैसे बाहों में जकड़ लूं।
अनामिका की शॉर्ट ड्रेस पहनने की वजह से सारे गांव वाले अनामिका के सास और ससुर को ताने देते हैं, लेकिन इससे अनामिका को कोई फर्क नहीं पड़ता और वो इसी तरह से ही अपनी जिंदगी जीती है। अनामिका का पति वैभव बहुत अंडरस्टैंडिंग होता है और वो हमेशा अनामिका का साथ देता है और उसे समझाता है, लेकिन अनामिका अपने पति की एक नहीं सुनती। तो ऐसे ही समय गुजरता है और एक दिन, बहू, एक हफ्ते बाद करवा चौथ का व्रत है। हमारे गांव की हर एक औरत अपने पति की लंबी आयु के लिए ये करवा चौथ का व्रत रखती है और ये तेरा पहला करवा चौथ का व्रत होगा, इसलिए मैं तेरे लिए ये साड़ी लेकर आई हूँ। व्रत में तो यही साड़ी पहनना। जब मैं इस शादी को मानती ही नहीं हूँ तो ये करवा चौथ का व्रत किस बात का रखूं? मुझे ना ही शादी से मतलब है और ना ही आपके बेटे से, तो मैं क्या उसके लिए भूखे रहकर उसके लिए व्रत रखूं?
अनामिका अपनी सास के मुंह पर ही करवा चौथ का व्रत रखने से साफ साफ इनकार कर देती है और जाकर छत पर अपने फोन से रील बनाने लगती है। ठंडा मौसम होता है और शॉर्ट ड्रेस पहनने की वजह से अनामिका को ठंड लग जाती है। डॉक्टर के चेकअप करने पर पता चलता है कि अनामिका को टाइफाइड हो गया है।
इन्हें टाइफॉइड हो गया है, इसलिए आप लोगों को इनका खास ध्यान रखना पड़ेगा। अगर जरा भी भूल हुई तो इनकी तबीयत और खराब हो सकती है।
डॉक्टर की बात सुनकर वैभव घबरा जाता है और अपनी पत्नी का बहुत ध्यान रखता है।
अनामिका, ये लो, माँ ने तुम्हारे लिए मसाला खिचड़ी बनाई है, गर्मा गर्म है, इसे जल्दी से खा लो और इसके बाद दवाई खा लेना, फिर देखना तुम कितनी जल्दी ठीक हो जाओगी।
वैभव सारा दिन अनामिका के पास रहता और उसका ख्याल रखता है, उसे अपने हाथों से खाना खिलाता है और उसकी सारी जरूरत को पूरा करता है। ये सब देखकर अब अनामिका को धीरे धीरे वैभव से प्यार होने लगा था और उसे अपनी गलती का एहसास हो जाता है। अनामिका कुछ दिनों में ठीक हो जाती है और अपनी सास की दी हुई साड़ी पहनकर अपनी सास और गांव की सभी औरतों के साथ करवा चौथ की पूरी विधि निभाती है और चंद्रमा के निकलते ही चंद्रमा और अपने पति की पूजा करके उनसे आशीर्वाद लेकर अपने पति के हाथों से पानी पीती है और अपना व्रत तोड़ती है, जिसके बाद वो अपने सास ससुर और पति से माफी मांगती है। मुझे माफ कर दीजिए, आप लोगों ने हमेशा मेरी गलती को नजरअंदाज किया, लेकिन मैं बेशर्मों की तरह गलतियां करती रही। आपने हमेशा मेरा साथ दिया और मुझे हमेशा प्यार किया और मैं आपके प्यार को समझ ही ना पाई, लेकिन आज मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है और मैं अपनी गलती पर बहुत शर्मिंदा हूँ। सभी लोग मुझे माफ कर दीजिए। तुम हमसे माफी मत मांगो, तुम हमारी बेटी हो, तुम्हें गलती का एहसास हो गया, यही हमारे लिए काफी है। सारा परिवार अनामिका को माफ कर देता है, जिसके बाद अनामिका अब अपने बेशरमपन को छोड़कर अच्छी बहू होने के सारे फर्ज निभाती है और अपने ससुराल वालों के साथ खुशी खुशी रहती है।